नमस्कार, दुनिया की तमाम अताओं को मेरी तरफ से मदस्दे की हादिश सुखकामना है, मा तो सच्छ में महान होती है, मा की ममता कोई मोल नहीं, मा जो अपने बच्चों के लिए करती है, उसका कर्ज हम जिन्दगी में कभी नहीं उतार सकते हैं, मैं एक कहानी के माध्यम से सभी को बताना चाहता हूँ, कि मा की क्या ममता होती है, क्या उनका मोल होता है, एक बार की बात है, स्वामी विवेका नंद जी से किसी आदमी ने उ पुछने आया कि मा को महान क्यों कहा जाता है, तो स्वामी विवेका नंद जी ने कहा कि ये काम करो तुम, अपने पेट पर चार से पांस किलो का पथर बांध लो, और कल फिर आना, तो मैं बताऊंगा कि मा क्यों मा को महान क्यों कहा जाता है, तो आदमी चला गया और कुछ ही घंटे यानि तीन चार घंटे के बाद ही वह वापिस आया और बोलता है गुरू जी मेरे सी ये चार पास किलो का ये पत्थर नहीं बांदा जाता पेट पर तो फिर स्वामी विवयका नंजी ने कहा देखो तुम चार से पास घंटे अपने पेट पर पत्थर नहीं ब बच्चों को पेट में रख सारे काम करती है और जिंदगी भर अपने दिल में रखके जीती है तो बताओ उसके बाद स्वामी देन को कहा कि हम उनका कर्ज कभी भी माताओं कर नहीं उतार सकते इसलिए हम बच्चों को हम युवाओं को अपने माता-पिता का ध्यान अमेशा रखना चाहिए इसी के साथ मेरी सोटी से वाली की धन्यवाद थैंक्यू